खरीफ सीजन के लिए नए किसान सदस्य, फसल कर्ज माफी से कर्ज खाता निरंक हुए किसान, पिछले वर्ष कर्ज भुगतान करने वाले किसान और पुनर्गठन के लिए पात्र किसानों को फसल कर्ज उपलब्ध होगा। इसके अनुसार पात्र व जरूरतमंद किसानों को संबंधित बैंक अथवा सेवा सहकारी संस्था के पास दस्तावेज प्रस्तुत कर कर्ज प्राप्त करने का आह्वान जिला उपनिबंधक संदीप जाधव द्वारा किया गया है। फसल कर्ज वितरण को गति देने के निर्देश जिला अधिकारी शैलेश नवाल ने जिला उपनिबंधक व अग्रणी बैंक प्रबंधकों को दिए हैं। इसके अनुसार आवश्यक कागजात की सूची भी घोषित की गई है। कर्ज के लिए आवश्यक दस्तावेज इस प्रकार हैं। व्यापारी बैंक, राष्ट्रीय बैंक व निजी बैंक, सात बारह व आठ आ आधार कार्ड और दो फोटो सभी के लिए आवश्यक हैं। फेरफेरा नए कर्जदारों के लिए आवश्यक तथा पिछले पाँच वर्षों में मिल्कियत अधिकार में बदलाव होने पर पुराने कर्जदारों के लिए भी आवश्यक। एक लाख साठ हजार रुपए से अधिक कर्ज के लिए लीगल सर्च रिपोर्ट व एनओसी प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं है। इसके बजाय स्टैम्प पेपर पर शपथ पत्र लिया जाएगा। जमीन का नक्शा, गिरवी खेत का घोषणा पत्र केवल एक लाख रुपए से अधिक कर्ज के लिए दुय्यम निबंधक के पास पंजीकृत करना आवश्यक है। जिला मध्यवर्ती सहकारी बैंक सात बारह व आठ आ आधार कार्ड और दो फोटो सभी के लिए आवश्यक। फेरफार तथा पिछले पाँच वर्ष में मिल्कियत अधिकार में बदलाव, वारिस अथवा खरीदी बिक्री द्वारा रहने पर पुराने कर्जदारों के लिए भी आवश्यक हैं। बैंक में फसल कर्ज के लिए अनावश्यक दस्तावेज नहीं मांगे जाएं। यह निर्देश जिला अधिकारी शैलेश नवाल ने इसके पूर्व दिए हैं। बैंकों द्वारा फसल कर्ज मंजूर करने टालमटोल होने पर किसान बंधुओं ने तहसीलदार सहायक निबंधक के पास शिकायत दर्ज करने का आह्वान भी किया गया है।